हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज में बनाने जारी ब्रेट चिकल लैली पॉप ब्रेट चिकल लैली पॉप बनाने के लिए चिकन का कीमा ले लेंगे कीमा में डाल देंगे सोय सॉस डाल देंगे नमक नमक अपने टेस्ट की हिसाब से डालेंगे चिकन मसाला कश्मीरी लैल मिर्च पॉडर बिनीगर अध्रक लासुन का पेष्ट गड़म मसाला पॉडर डाल देंगे टमेटर सॉस खाली मिज जीदा का पॉडर सारा मसाला डला गया सबको अब मिक्स कर देंगे चिकन में सारा मसाला मिक्स हो गया चिकन को ढ़क करके दस मिनिट के लिए मैरीनेट होने के लिए डाल देंगे तेल गड़म हो गया डाल देंगे अध्रक कटा हुआ लासुन कटा हुआ हरी मिर्ची प्याज सबसे पहले डालेंगे अध्रक तेल में अध्रक और लासुन हलका ब्राउन होने देंगे ब्राउन होगे डाल देंगे हरी मिर्ची कटी और प्याज ज्यादा ब्राउन नहीं करेंगे बस पुरत्रा ब्राउन होने देंगे प्याज ब्राउन हो गया है डाल देंगे चिकन डाल करके भूलेंगे किकन को खुब अच्छे से भूनने देंगे डाल देंगे ड़ी ड़ी डाल करके भूनेंगे डाल देंगे टमाइटो सॉस खुब अच्छे से खिकन भूना जाएगा तब बनाएंगे किकन भूना गया डाल देंगे रा दनिया डाल करके दनिया पती डाल करके तब भूनेंगे फिर ब्रेड लेलेंगे ब्रेड के साइट को काट करके निकाल देंगे इस तरीके से साइट की ब्रेट निकाल देंगे जी तरीके से सारे ब्रेट को निकाल देंगे साइट से सारा ब्रेट कट गया इस तरीके से यहां ब्रेट कर ले लेंगे साइट बच्ची हुए इसका ब्रेट क्रम्स बना लेंगे जार में डाल करके आइस क्रीम इस्टिक ले लिए एक पानी में डाल करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दे के फिर बनाएंगे ब्रेट क्रम्स बन गया है एक प्याला ले लिए प्याला में डाल देंगे मैदा मैदा का एक पेश्ट बना लेंगे पानी डाल करके पेष्ट बना लेंगे करेंगे मिक्स करेंगे खुब अच्छे से पेष्ट बन गया है पेष्ट में से निकाल लेंगे और बेट के साइट पेस्ट निकाल लेंगे पेस्ट निकालेगे और पतला कर देंगे पानी डाल करके फिर मिकस करेंगे इसको पतला करेंगे इतना पतला रहे जो लगजा बडेड में ये पतला हो ग्याया है एक श्टिक लेंगे श्टिक पर ये पेस्ट लगा देंगे मैं देखा जो था इसको लगा करके यहां इसकी साइड में डालेंगे किमा ठंदा हो गया किमा डाल देंगे इसमें फ्रीमा डला गया है इसमें फिर साइट से पेष्ट लगा देंगे इसके साइट पेष्ट लग गया है इसको लगा करके इसको लगा देंगे इसमें डाल करके इसके डाल लेंगे ब्रेड करम्स में इस पर ब्रेड क्रम्स लगा देंगे ब्रेड कर्म्स का कोट इस तरीके से सारे पर लगा देंगे यह लग गया है दूसरे श्टिक पर भी पेश्ट लगाएंगे फिर इसी तरीके से स्टिक को डाल देंगे बीच में फिर तीमा डालेंगे इसके साइट पर पेश्ट लग गया इसको फिर इसी तरीके से इस पर दबा देंगे सारे ब्रेट में लग दिया ब्रेट को फ्राई कर देंगे तेल गरम हो गया डाल देंगे ब्रेट फ्राई होने के लिए फ्राई होने देंगे दीरे दीरे एक साइट से फ्राई हो गया इसको पलड देंगे अब एक साइट से फ्राई हो गया दूसरे साइट पलड दिये इसको भी फ्राई होने देंगे गैस की फिलम को लोड़ रखें यह खुब अच्छे से फ्राई होने देंगे फ्राई होके आप निकाल देंगे इसी तरीके से दूसरे को भी बना लेंगे ब्रेट चिकल लली पॉप बनके रेडी है ब्रेट लिए्ट लिए्ट लिए इसका भी बना लेंगे